लाइव तजवीरे बीजेपी मुख्यालाय से नई दिल्ली से किस तरह से फूलों के साथ में और ये जो स्वागत किया है अभूतपूर प्रधार मंतरी का जेपी नड़ा बीजेपी के राश्ट्री अध्यक्ष वो प्रधार मंतरी का स्वागत करने के लिए सामने आये और ये देखिए किस तरह से बीजेपी कारकरता बड़ी संख्या में वहाँ जुटे हुए है भाजबा का जंडा हात में ले करके और प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के कट आउट्स हात में ले करके स्वागत है कुछ इक्षणों में आधनिया अध्यर जी के साथ आधनिया प्रधान मंतरी जा जाएंगे हम सब नारा दे रहे अपने अपने स्थान पर बैठ जाए हम नारा दे रहे है हर्याना की जीत हमारी है उसके साथ साथ नारा देना है हर्याना की जीत हमारी है महारा जारकन की भी बारी है महारा जारकन की बारी है हर्याना की जीत हमारी है एक बार महारा जारकन की बारी एक बार दिल्ली की बारी ऐसा करेंगे ठीक है हर्याना की जीत हमारी है अब जार करें हर्याना की जीत हमारी है अब हर्याना की जीत हमारी है वलो सत्यपती श्रिवाजी महराज की बारत महत्ता की अब हर्याना की जीत हमारी है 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 बारत महत्ता की बारत महत्ता की मोदी जी विकास करो देश तुमारे साथ है मोदी जी विकास करो देश तुमारे साथ है मोदी जी जी को जशली राम मोधी जी को जैस्त्री राम बार्जपाज जिन्द बाद बाजपाज जिन्द न्बाद हमारे लोग अậpरिय प्रदानमंत्री आदानिय हमोधी जीए और आदानिय अध्य जी हम सब को मिलने के लिए अभी हाँ साथ मने आकर आप सब के अभी नदन का स्विकार करेंगे मोदी जी को जैस्वी राम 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 मोदी जी विकास करो मोदी जी विकास करो हर्याना की जीत हमारी है हर्याना की जीत हमारी है हर्याना की जीत हमारी है बारस मत्त की मोदी जी को जैश्री राम मोदी जी को जैश्वी राम नड़ा जी को जैश्वी राम मोदी जी विकास करो मोदी जी विकास करो मोदी जी विकास करो दुनिया के लोक प्रिय राजनेता अमारे देश के लाड़ले प्रदान मंत्री आदर्य मोजी जी का मंज पर आधमन हो रहा है कि मैं आधनिय राष्टिय अध्यक्ष जगत्प्रकाश नडडा जी से नमना नुरोथ करता हूं कि आधनिय प्रदान मंत्री जी का पटका पहना कर स्वागत करें और इस स्वागत के बाद पुरी देश की जनता की ओर से आधनिय नडडा जी आधनिय रक्षा मंत्री और आधनिय ग्रह मंत्री एक पुष्पमाला पहना कर इस जीत पर जिनके नेत्रुत्व में ये जीत हमने है इस जी आधनिय ऑनका बहुराद अबिरनन करेंगे मोदी जी को जैश्री राम मोदी जी मिकास करो Workshop करोματα करो मोदी जी जी मिकास करो अ कि आज के हर्याना और जंबु कश्मीर के चुनाओं में कि बारे मता की बारे मता की बारे मता की सब अपना अपना स्थान गरन करेंगे आज जो एक बड़िया जीत हर्याना और जंबु कश्मीर में जिनके नेत्रुतों में हमने प्रात की है वो आज या मौजूद है और जिनके मारद रशन में हमने यह चुनाओं लड़ा ऐसे आजाएंडिया राष्ट्री अध्यश्ट मारणिया जगर्प्रकाज नड़्डाजी से मैं इनम्रन निवेदन करता हूं कि वो हम सब को आकर यह सम्मोदित करें कि अधार्च माता की अधार्च माता की भारत माता की है अधार्च माता की है आज के इस आभार कारिक्रम में हम सब के बीच में उपस्तित हम सब के ये शस्वी नेता भारत के ये शस्वी प्रधान मंत्री आधर्णिय श्री नरेंडर मोदी जी भारत के रक्षा मंत्री आधर्णिय श्री राजनात सिंग जी भारत के ग्री मंत्री आदरनेशी अमिद भाई शाजी यहां उपस्थित हमारे मंत्री मंडल के सभी वरिश सदस्यगन पदादिकारी और इतनी बड़ी संक्या में इकत्राए देवी और सज्जनों मीडिया के मेरे साथी आज यहां प्रदान मंत्री मोदी जी के निर्टित में जो जीत हासिल हुई है उसके आभार कारक्रम में जनता को आभार देने के लिए हम सब लोग यहां उपस्तित हुए हैं मैं सबसे पहले तो अपनी और से और आप सब लोगों की और से और करोड़ों लोग जो मीडिया के माध्यम से इस कारक्रम में शामिल हुए हैं उनकी और से आदरनिया प्रदान मंत्री जी को इस कारक्रम में आने के लिए उनका हार देख अभी नंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ मित्रो ये जो जीत हर्याना में हमने हासल की और जो जम्मू कश्मीर में भी हमने अपना वोट शेयर बढ़ाया ये सब आदर्णिय प्रधान मंतरी मोदी जी के नेटुत में जो जन्ता ने विश्वास व्यक्त किया, मत व्यक्त किया ये उसका परिणाम है कि आज जब कॉंग्रेस के लोग हर तरीके से जूट फैलाने में लगे थे उस समय जन्ता ने उनकी एक नहीं सुनी और आदर्णिय अप्रधान मंतरी मोदी जी के नेटुत में आपका अधक परिश्रम आपका अधक प्रयास और आपने जिस तरीके से भारत की जन्ता को एक ताकत देने का काम किया जिस तरीके से आपने देश के परिस्टियों को बदलने का प्रयास किया उन सब के उपर ये हर्याना की जन्ता ने फिर से मुहर लगा करके बता दिया है कि भारतिय जन्ता पार्टी के साथ आपके नितुत में सारी जनता खड़ी है कल आपने अपने जीवन के 23 वर्ष प्रधान प्रशासक के रूप में अविरल लगातार बिना किसी ब्रेक के 23 वर्षों से 13 वर्ष बुक्यमंत्री के रूप में और 10 वर्ष पूरे करते हुए प्रधान मंत्री के रूप में प्रतन प्रधान सेवक के रूप में आपने सेवा की और आज हर्याना के नतीजों ने बता दिया कि आपके अथक प्रयास आपका परिश्रम आपने बिना रोके हुए बिना ब्रेक लगाए जो भारत की जनता की सेवा की है उसको पूरा किया है और वह मजाज को दरसाता है आपने पिछले 23 सालों में जिस कारकरता भाव से जिस समर्पन भाव से देश की तस्वीर को बदलने के लिए थक प्रयास किया है यह उसका नतीजा है कि आज हम हर्याना हो चाहे देश का मिजाज हो वह हम देखते हैं वह मोदी में है और यह बात फिर से सावित होती है कि मोदी है तो मोदी है तो और ये मोदी की गारंटी है इसको भी हमको समझना चाहिए मित्रों हम सबको जानना चाहिए कि आधर निया प्रधान मंत्री जी ने देश की राजनीती की रिवायत को बदल डाला है हमने देश में राजनीती देखी है दस साल पहले हम देखते रहे हैं कॉंग्रेस जाती वाज को आगे बढ़ाती रही है कॉंग्रेस भाई भती जावाज को आगे बढ़ाती रही है और आज भी जाती वाज में लोगों को बातने में कोई कसम नहीं छोड़ रही है हमने देखा है किस तरीके से परिवायरवाद को कॉंग्रेस पार्टी ने बढ़ाया किस तरीके से भरस्टा चार पंपा जहां कॉंग्रेस है वहां करप्शन है जहां कॉंग्रेस है वहां कमिशन है जहां कॉंग्रेस है वहां क्रिमिनलाइजेशन है ये तीनों सी कॉंग्रेस के साथ जुड़ते हैं ये हमको समझना चाहिए लेकिन आपने इस रिवायत को बदला भरस्टाचार को जर्मुल से समथ करने का किया वहीं भाई बती जावाद वहीं परिवारवाद और इन सब को धत्ता दिखाते हुए आपने विकास वाद को आगे ये सरकार ये प्रो एक्टिव सरकार है आपके नेत्रतु में चलने वाली सरकार ये प्रो रिस्पॉंसिव सरकार है ये एकाउंटेबल सरकार है ये सरकार अपने से आगे बढ़ करके जटा की सेवा के लिए लगी रहती है और ये उत्तरदाई दायतों के बोच से पूरी जि बढ़ानेवाली सरकार है इसलिए अकाउंटेबल सरकार रिपोर्ट कार्ड की सरकार है और विकास वात को आगे बढ़ाने वाली सरकार है और इसी बात कि आपके नेत्रतु में एक से एक रिकॉर्ड बन रहे हैं अगर उत्राखन में हमने दूसरी वार लगातार सरकार बनाई उत्तर प्रदेश में दूसरी वार लगातार सरकार बनाई गुआ में तीसरी वार लगातार सरकार बनाई तो आपके नेत्रतु में हर्याना में भी जब से प्रुदेश बना है पैनी वार लगातार तीसरी वार सरकार बनी हुआ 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 मुझे याद है आप हर्याना के प्रभारी होते थे हर्याना के साथ-साथ आप हिमाचल के प्रभारी होते थे हिमाचल के हर्याना के आपने जिला जिला कस्बा कस्बा घूमा कोई ऐसा कारे करता नहीं है जिसको आप नाम से नहीं जानते और आपने वहाँ पर हर्याना में भारतिय जनता पायती को सशक्त करने की नीव रखी थी मुझे याद है कि आपने विचार अधिकारियों को आपने वहां बुलाया था तीन दिन बैठ करके आपने योजना बनाई थी उस योजना पर हर्याना में हम आगे बढ़े और आज आपके नितुत में हर्याना भारतिय जनता पार्टी का गर बन गया है और बे रोक टोक तीसरी वार लगातार सरकार बन रही है मैं यहां यह भी पताना चाहता हूं कि आपके नितुत में हर्याना में हमारा सीट शेर भी बढ़ा है और हमारा वोट शेर भी बढ़ा है यह जो बोलते थे जिनके मन में लड़ू फूट रहे थे उनको घर पे बैठा दिया और बिल्कुल सही आपने कहा यह जो जलेवी क्या अंदाज लेकर के बैठे थे वो उनको खाने को नसीब नहीं हुई यह हमारा वोट शेर भी बढ़ा हमारे सीट शेर भी बढ़ा और सबसे बड़ी बात यह है कि दलिद भाईयों में हमारी सीटों में भी इजाफा हुआ और उसमें भी हम आगे बढ़े हार्याना आज युवाओं के लिए किसानों के लिए दलिद भाईयों के लिए महिलाओं के लिए सबसे पसंदीदा पार्टी है तो वो भारतिय जनता पार्टी है और कमल का निशान है ये नौन स्टॉप हर्याना ये आगे बढ़ेगा ये जीत विक्सित भारत के कम संकल्प की जीत है और उसके प्रति हमारे समर्पड की जीत है ये जीत जहां वो समाज को विग्टन में डाल करके समुदाय को तोड़ने का प्रयास कर रहे थे वहां सभी को साथ लेकर के चलने का काम मोदी जी के ने तुट में सबका साथ सबका विखास सबका विश्वास सबका प्रयास इसको आगे बढ़ाया है और कॉंग्रेस पार्टीए जूत फैलाने में कोई बीकसर में चोड़ी थी को इसकृ लेकिन हर्याना की जंता में एक भी से मैंहें तो। और बताना चाहता हूं एक हमारी यहां की कट्टर वाईमान पार्टी भी है ये photon die कि बसीटोपर लड़े थे हैं। जम्मू कश्मीर में भी जम्मू कश्मीर में भी हमारी पिछली वार से सीटे अधिक आई हैं और हमारा गोट शेर भी बढ़ा है और समय दूर नहीं है कि वहां भारतिय जनता पार्टी है तो धारा 370 वापस हुई है और हमेशा वापस रहेगी इस बात का पूरा विश्वाश्य इसलिए मैं आप सब को आपके माध्यम से सभी कार्यकरताओं को धन्यवाद देना चाहता हूँ आप सब के माध्यम से हर्याना की जनता जम्मू कुष्पीर की जनता का आभार व्यक्त करना चाहता हूँ और पार्टी के कार्यकरताओं से आवान करताओं कि आप पूरी ताकत के साथ जुड़ जाएए आगे हमने माराष्ट्र भी जीतना है आगे हमने जारकन भी जीतना है और हमने दिल्ली में भी कमल खिलाना है और इसलिए आप सब लोगों से मैं धन्यवाद देता हूँ आभार व्यक्त करता हूँ पुना उनको अभी नंदन करता हूँ और उनको विश्वास लाता हूँ कि पार्टी को आगे बढ़ाने में आपके नेतुत में हम सब कारे करता मिलकर के कोई कसर नहीं छोड़ेंगे और आगे बढ़ाएंगे और आपके नेतुत में एक पर एक जीत हासिल करते चले जाएंगे इनी सब्दों के साथ मैं आपके और प्रदान मंत्री जी के बीच में ज्यादा समय ना लेता हुआ पुना आपके आने पर आपका अभिनंदन और आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद दोजार सहितालिस में विकसी भारत जो देखना चाते हैं ऐसे सब लोगों के उर्जा स्तुरोथ हमारे देश के प्रदान मंत्री आधनिय मोदीजी से मैं नम्रविन निवेदन करता हूं कि वो पूरी देश की जनता को संबोधित करें भारत माता की है, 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 हम सबने सुना है, हम सब ने सुना है जहां दूद दही का खाना वैसा है अपना हरियाना हरियाना के लोगों ने फिर कमाल कर दिया है और कमल कमल कर दिया है साथ्यों आज नवरात्री का छट्था दीन है मा काच्या यनी की आराधना का दीन है मा काच्या यनी शेर पर विराजमान होकर हाथ में कमल को धारण किये हुए है हम सभी को आशिर्वाद दे रही है ऐसे पावन दिन हरियाना में तीसरी बार लगातार कमल खिला है गीता की धर्ती पर सत्य की जीत हुई है गीता की धर्ती पर विकास की जीत हुई है गीता की धर्ती पर सुशाशन की जीत हुई है हर जाती हर वर्क के लोगों ने हमें बोड दिया है साथियों जम्मु कश्बीर में दसकों के इंतजार के बाद आखिर कर शान्ती पुर्वक चुना हुए बोटों की गिंती हुई नतीजे आये ये भारत के संविधान की जीत है भारत के लोगतंत्र की जीत है जम्मु कश्मीर के लोगों ने नेशनल कांफरंस उनके गड़ बंदन को ज़्यादा सीते दी हैं मैं उन्हें भी शुप कामराय देता हूँ वोट प्रतिशत के हिसाब से देखें तो जम्मु कश्मीर में जितनी भी पार्टिया चुनाव लड़ रही थी उसमें वोट सेर के हिसाब से भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बन करके उबरी है मैं हर्याणा और जम्मु कश्मीर में जीत हासिन करने वाले सभी उमिद्वारों को भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं हर्याणा और जम्मु कश्मीर की जन्ता को भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं सभी भाजपा कायर करता हूँ को उनके तप और तपस्या के लिए नमन करता हूँ हर्याणा की जीत कायर करताओं के अथाद परिशम का परणाम है हर्याणा की जीत नड्याजी और हर्याणा की टीम के प्रयासों की जीत है हर्याणा की जीत अतीशे नम्र विनम्र ऐसे हमारे मुख्य मंत्री जी के करतव्यों की भी जीत है साथियों आज हर्याणा में जूट की गुट्टी पर विकास की गारंटी भारी पड़ी है हर्याणा की जन्ता ने नया इतिहास रच दिया है शायद आप लोगों को पुरी जानकारी नहीं होगी हर्याणा का गठन 1966 में हुआ था इतने वर्षों में बड़े बड़े दिग्ज़ों ने इस राज्य का नेत्रूत्व किया शायद हिंदुस्तान में बहुत कम राज्य के नेता ऐसे होते हैं जिनको पुरा हिंदुस्तान जानता है एक जमाना था हर्याणा के इन दिग्ज़ नेताओं का नाम पूरे देश में चर्चा में रहता था हर्याणा में अब तक तेरा चुनाव हुए तेरा तेरा चुनाव में से दस चुनाव में हर्याणा के लोगों ने हर पांच साल के बाद सरकार बदली लेकिन इस बार हर्याणा के लोगों ने जो किया है वो अभूत्पुर्वा है वो पहले कभी नहीं हुआ पहली बार ऐसा हुआ है जब दो कारकाल पूरे पांच-पांच साल के दो कारकाल पूरा करने वाली किसी सरकार को हर्याणा में फिर से मोका मिला हो यह भारतिय जनता पार्टी को कि तीसरी बार मोका मिला है यहां के लोगों ने शुरक तीसरी बार हमारी सरकार नहीं बढ़ाई बलकि हमें सीटे भी जाजा दी है और वोट्षेर भी जाजा दिया है ऐसा लगता है हर्याणा के लोगों ने छप पर फार कर वोट दिया है कि इस जनादेश की गुंज दूर दूर तक जाएगी अ साथ्यों भाजपा दुनिया का सिर्प सबसे बड़ा दल ही नहीं है भाजपा सबसे जादा दिलों में भी बसी हुई है हर्याणा में जनता ने विकास के मुद्दे पर भाजपा की हैट्रिक लगाई भाजपा ने कॉंग्रेश के कूशासन से मुक्ति दिलाई इसलिए गुजरात और मद्द प्रदेश की जनता दो दसक से भी जादा समय से वहाँ अपना आशिरवाद बनाए हुए अरुनाचल प्रदेश और गोवा में तीसरी बार भाजपा ने सरकार बनाई है यूपी और बिहार में कानून का राज थापित करने वाली भाजपा एंडिये की सरकार को लोग बार बार मौका दे रहे हैं असम त्रिपुरा और उत्राखन में लगातार डोट्टम से भाजपा की सरकार है जहां जहां भाजपा सरकार बनाती है वहां की जनता लंबे समय तक भाजपा को समर्थन देती है और दूसरी तरफ कॉंग्रेस के हालत कैसी है पिछली बार कप कॉंग्रेस की किसी सरकार की वापस हुई है है जो सरकार में थे कितने साल पहले वो दुबार आये थे करीब 13 साल पहले 2011 में असम्म उनकी सरकार लोटी दिबागी एक भी नहीं लोटी उसके बाद भी जितने चुना हुए लोगों ने कहीं भी कॉंग्रेस को सेकंटम नहीं दिया है आपको जानकर के हैरानी हो जाएगी दोस्तों देश में कितने ही राच्य है जहां कॉंग्रेस कभी 60 साल पहले वहां थी कहीं पर 50 साल पहले थी कहीं पर 40 साल पहले थी 50-50-60 साल से वो सत्ता में आई ही नहीं है एक बार लोगों ने निकाल दिया कॉंग्रेस को गुसने नहीं दिया कि देश के जाधातर राज्य के लोगों ने कॉंग्रेस के लिए नो इंट्री का बॉर्ड लगा दिया है पहले कॉंग्रेस सोचती थी कि वो चाहे काम करे या न करे लोग तो उसको वोड़ देंगे ही लेकिन अब कॉंग्रेस की पोल खुल चुकी है उसका दिब्बा गोल हो चुका है साथियों कॉंग्रेस सत्ता को अपना जन्म सिद्ध अधिकार मानती है सरकार में ना रहे पर कॉंग्रेस की हालत जल्बिन मचली जैसी हो जाती है इसलिए वो सरकार में आने के बाद देश को समाज को भी दाओं पर लगाने से नहीं ही चक्ति है आज पूरा देश देख रहा है कि कैसे कॉंग्रेस हमारे समाज में जाती का जहर फैलाने पर उतर आई है जो लोग चांदी नहीं सोने का चंबच मुह में लेकर पैदा हुए जो लोग पीडी दर पीडी फाइव स्टार लाइफ जीते आ रहे हैं वो गरीब को जाती के नाम पर लड़वाना चाहते हैं हमारे दलीत पिछडे आदिवासी समाज को भूलना नहीं है यह कॉंग्रेस है जिसने दलीतों पिछडों पर सबसे ज्यादा अत्याचार किया यह कॉंग्रेस है जिसने उन्हें इतने दसकों तक रोटी पानी मकान से बंचित रखा यह वो लोग हैं जो सौ साल बाद भी कि सत्ता मिलने पर कभी किसी दलीत पिछडे आदिवासी को प्रधानमती नहीं बनने देंगे सच्चा यह है कि कॉंग्रेस का परिवार दलीतों पिछडों आदिवासियों इनसे नफ्रत करता है उनसे चीरता है कि इसलिए आज जब दलीत पिछडे आदिवासी सीर सस्थान पर जा रहे हैं तो इनके पेट में चुहे दोड़ने लग जाते हैं हर्याना भी इन्होंने दलीतों को ओबिसी को भागी दैरी देने से साफ इंकार कर दिया था कि उन्होंने दलीतों और पिछडों को भी अपमानित किया कॉंग्रेस के शाही परिवार ने तो दंके की चोट पर कहा कि वो आरक्षन खत्म कर देंगे दलीतों और पिछडों को आरक्षन चीन कर कॉंग्रेस अपने वोट बैंक में देना चाहती थी हर्याने भी हर्याने भी वो यही करने जा रही थी चाहत्यूं कॉंग्रेस भारत के समाज को कमजोर करके भारत में अराजकता फैला कर देश को कमजोर करना चाहती है इसलिए वो अलग अलग वर्गों को भड़का ही रहे हैं लगातार आग लगाने की कोशिस कर रहे हैं देश ने देखा कि कैसे किसानों को भड़काने का प्रयास हुए लेकिन हर्याणा के किसानों ने उन्हें करारा जवाब दिया कि वो देश के साथ है वो भाजपा के साथ है हमारे दलीत ओविसी साथियों को भड़काने की कितनी ही कोशिस हुई क्या क्या प्रपस्ट नहीं किये गए लेकिन इस समाज में भी इस सड़ी अंत्र को पहचाना और कहा कि वो देश के साथ है भाजपा के साथ है इन लोगों ने हमारी सेना को लेकर भी अपपचार किये हमारे नौजवानों को बढ़काया इस साजिस को भी हर्याना के नौजवानों ने नाकाम कर दिया आज हर्याना ने कॉंग्रेस को दो टूग संदेश दे दिया है यह देश विरोधी पॉलिटिक्स नहीं चलेगी हर्याना की हर बिरादरी हर परिवार ने एक जुढ होकर वोड दिया देश भक्ति से ओत प्रोत होकर वोड दिया देश भक्तों को माटने की साजिस को हर्याना ने फेल कर दिया साथियों बीते कुछ समय से भारत के विरूत बाती बाती के शडियंत्र चल रहे हैं भारत के लोगतंत्र को भारत के अर्थतंत्र को भारत के सामाजी ताने बाने को कमजोर करने के लिए बाती बाती की साजी से हो रही है अंतर रास्तिय साजी से हो रही है आज मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ मेरे प्याने देश्वास्यों से कह रहा हूं कि कॉंग्रेज जैसी राष्टिय पार्टी अंके चट्टे बट्टे इस खेले में खेमे में शामील है इस खेले में शामील है देश्वक्त हर्याना ने आज ऐसी हर साजीस को भी मुहत्तोर जवाब दिया भारत और हर भारतिय को संकल्प लेना है कि हम ऐसी किसी साजीस को सफल नहीं होने देंगे भारत विकास के राष्टे से नहीं बठकेगा साथियों आज के चुनाव नतीजों ने एक और बात स्पस्ट किये है कॉंग्रेस आज पुरी तरह पर जीवी पार्टी बन गई है यहां हर्यारा में कॉंग्रेस पर जीवी बन कर किसी के साथ नहीं थी अकेली थी तो उसे करारी हार मिलें जम्मू कश्मीर में उसकी सहयोगी पार्टी डर के मारे पहले से कहीं कह रही थी कि कॉंग्रेस की बज़े से उसे नुक्षान हो रहा है और आज के नतीजों में भी वही दिखा है आपको याद होगा लोग सभा चुनाव के नतीजों ने भी हमने यही देखा था लोग सभा में कॉंग्रेस जितनी सीटे जीती उनमें आदिसी जादा सीटे वो अपने सहयोगों की बज़े से जीती है इसके अलावा जहां सहयोग्यों ने कॉंग्रेस पर भरोसा किया वहां उन सहयोग्यों की ही नईयाद डूब गई कई राज्यों में कॉंग्रेस के खराब प्रदर्शन का खामियाजा उसकी सहयोगी पार्टियों को उठाना पड़ा कॉंग्रेस ऐसी परजीवी पार्टी है जो अपने सहयोग्यों को ही निगल जाती है साथियों कॉंग्रेस एक ऐसा देश बनाना चाहती है जहां लोग अपनी ही विरासत से नफसर करते हो नफरत करते हो अपनी राष्ट्रिय संस्ताव पर संका करते हो जिस जिस पर देश वासी गर्व करते हैं कॉंग्रेस बुद हर चीज की छबी को दुबिल करना चाहती है देश का चुनावायो हो देश की सेना हो हमारी पुलीस हो देश की न्याय पाली का हो कॉंग्रेस हर संस्ता पर दाग लगाना चाहती है आपको याद होगा लोग सभाज चुनाव का परणाम आने के पहले इन्होंने किस तरह का कोहरम मचाया था चुनाव के दोरान भी ये लोग इनको सहयोगी दल इनके अर्मन नक्सल साथी कितनी बार कौड गए सुप्रिम कौड तक गए और किस लिए ताकि ये लोग चुनाव आयो की सम्वेधानी निस्पक्ता पर बट्टा लगा सकें आज भी उन्होंने ऐसा ही काम किया है आज भी कॉंग्रेस ने देश की जनता को गुम्रा करने की कोशिश किये हैं कॉंग्रेस हर बार यही कोशिश करती है कि हमारी संस्ताओं की निस्पक्ता पर सवाल उठाए उसकी प्रतिश्चा पर आगात करें कॉंग्रेस की यही आदत रही है कॉंग्रेस बड़ी बेशर्मी से ऐसी करतूतें करती आ रही है कि साथियों जम्मु कश्पी पर इस बार हुआ चुनाओ कई माइनों में त्यासिक रहा है वहां भारत का संविधान पूरी तरह से लागू होने के बाद यह पहला चुनाओ था आजादी के साथ दसक बाद भी अनेक लोगों को वोट डालने का हक नहीं था उन्होंने भी पहली बार इस चुनाओ में अपना वोट डाला है कुछ लोग कहते थे कि आर्टिकल 370 हटा तो कश्मीर जल जाएगा लेकिन कश्मीर जला नहीं कश्मीर और खुबसूरती से खिला है खिल खिलाया है जीस तरह लोगों ने बाहर आकर रिकॉर्ड नम्मर में बोट डाले वहर हिंदुस्तानी के दिल को खुश करने वाला है हमारा जम्मु कश्मीर कर्फियो और अलगाववा के कालखन से बाहर निकल रहा है 1947 के बाद पहली बार हमारी सरकार ने जम्मु कश्मीर में बीडी सी के चुनाव कराए आज पहली बार प्रसाशन के हर स्तर पर फिर चाहे वो विदायक हो बीडी सी हो डीडी सी हो हर स्तर पर अब जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिदी काम करेंगे हमने जम्मु कश्मीर में संविदान की स्पिरीट और उसकी मर्यादा की पुनप्रतिश्टा की है बाबा साब अंबेर करको इससे बड़ी स्तर धांजली क्या होगी जाथियो मैंने विख्षित भारत के लिए चार संभों की चर्चा बार बार उस चर्चा को आपके सामने रखा है ये चार संभ किसान युवा महलाए और गरीब जम्मु कश्मीर हो या हर्यारा हम विकास को इनी चार धाराओं के चार संभों के बलबुते पर देश को विख्षित भारत बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहा है इनको ससक्त करना ही भाजपा की प्रात्विक्ता है हर्यारा के गरीब तो पिछले दस साल से डबल इंजीर की सरकार का काम देख रहे है मुप्त इलाज की सुविधा से लेकर नल से जल और पक्के घर तर हर्यारा के गरीब परिवारों को अनेट सुविधाएं मिली है अब हर्यारा की भाजपा सरकार गरीब कल्यार के काम को और अधिक गती देगी साथियों हर्यारा तो क्रिशी के मामले में देश के अग्रणी राज्यों में शामीर है हर्यारा की इस ताकत को भाजपा और मजबूती देने वाली है हमारा लक्ष एग्णम साफ है भाजपा सरकार हर्यारा के किसानों की उपज को दुनिया के बाजारों तक पहुँचाना चाहती है बाजपा जैसा यहां का मोटा राज श्री अन्न के रूप में दुनिया भर के डाइनिंग टेबल पर पहुँचे यह हमारी प्रतिवध्धता है हर्यारा खाने के तेल में आत्मन निर्भरता के मिशन को भी शक्ति देने वाला है इससे हर्यारा के तिलहन किसानों को भी ज्यादा लाब होगा साथ यह हर्यारा के युवाओं ने दुनिया भर में अपना लोहा मनवाया है चाहे माने सर में मैडिफेक्टरिंग सेक्टर हो गुरुगरांद के स्टार्ट अप्स हो या फिर खेल की दुनिया हर्याना के छोरा छोरी खुब दुम मचा रहे है भाजपा सरकार इन सभी छेत्रों में और अधिक निवेश को बढ़ावा देने वाली है आने वाले समय में भारत दुनिया में खेलों की एक महाशक्ती बनने जा रहा है और इसमें हर्याना के नव जवानों के भूमी का बहुत बढ़ी रहना वाली है किसलिए हर्याना में स्पोर्ट ये इंफ्रास्रेक्टर को बढ़ावा देने के लिए एक आधुनिक रोड में भाजपा ने रखा है साथियों जब महिलाओं की बात आती है तो विमेन लेट डेवलप्मेंट आज देश का मिजाज बनता जा रहा है हमारी माताओं बेहनों बेटियों के ससक्तिकरान से जुड़े हर पहलू पर भाजपा फोकस कर रही है हर्याना वो राज्य है जिसने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के रुपे देश को नित्रुत्व दिया है अब हर्याना में हजारों लगपती दीदी और ड्रोन दीदी बनाने वाले है लाडो लक्ष्मी योजना से भी हर्याना की बेहनों को मुक्त बहुत लाभ होने वाला है जब माताए बेहने आर्थिक रुप से समर्द होगी समर्थ होगी तो इसका लाभ पूरे परिवार को होगा परिवार समर्थ होगा तो हर्याना समर्थ होगा बेश समर्थ होगा साथियों भाजपा की सरकार राष्ट को सर्वों परिरक्पी है नेशन फरस्ट भाजपा की सरकार गरीबों की सेवा के लिए प्रतिबद्ध है केंद्र हो या पिर हर्याना इन दस सावों में भाजपा की सरकार पर ब्रश्टा चार का एक दाग नहीं लगा है केंद्र सरकार पर जैसे दाग नहीं लगा है बैसे ही हर्याना सरकार दस साल चलाई हमने ब्रश्टा चार का कोई दाग नहीं है हमने सिर्फ और सिर्फ समर्पर भाव से जनता के विकास के लिए काम किया है और मैं इसके लिए हर्याना के मुख्यमंत्री बाईनाएब सैनी जी और पुर्व मुख्यमंत्री सिमान मनोहरलाज जी की भरपूर तारीप करता हूं बर्पूर पसंसा करता हूं उन्होंने हर्याना के विकास के लिए बहुत मैनत किये हैं साथियों जब जनता ऐसे काम को पुद्शाइट करती है नेक नियत और अच्छी निती को सराती है हर्याना ने भाजपा सरकार को पूद्शाइट किया है जम्मु कश्वीर ने भी भाजपा को पूद्शाइट किया है यह आशिरवाद हमें और भी अतिक महनत कर लिए प्रेडित करते हैं और मैं इसके लिए जम्मु कश्वीर और हर्याना की जनता को भी फिर एक बार रजएश से बहुत-बहुत साथुवाद करता है आज के जनादेश से भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाने का संकल्प और मजबूत हुआ है इस जनादेश ने भारत को दुनिया की स्कील केपिटल बनाने के संकल्प को भी मजबूती दी है आपने हर उस प्रण हर उस पेना को सतक्त किया है जिसका मक्सद करोडों लोगों को गरीबी से बाहर निकालना है ये जनादेश भारत को और अधिक सुरक्षित बनाने के लिए कठीन से कठीन फैसले लेने के लिए भी नया होसला देगा मैं आप सभी को पूरे देश को फिर ये भरोसा देता हूं कि आने वाले पांच साल और तेज़ विकास के होंगे हर याना विक्सित होगा जम्मु कश्वीर विक्सित होगा भारत विक्सित होगा और ये हम करके दिखाएंगे मैं एक बार फिर हर्याना और जम्मु कश्वीर की जनता का अभार वेक्त करता हूं आप सब कार करताओं का जितना अभिनंदन करूतना कम है देख के कौने कौने में आज भारतिय जनता पार्टी जो कुछ भी है हर संगर्श को पार करते हुए भारतिय जनता पार्टी नी जनता के दिलों में जो जगा बनी है उसके मूल में भाजपा के कार करता है बाजपा के कार करताओं का परिश्रम है बाजपा के कार करताओं की त्याग तपस्या है और इसलिए विजए के उस्सों में मुझे बार बार मेरे कार करताओं की याद आना बहुत स्वाबावित है उनके प्रती अभोभाव व्यक्त करना मेरा स्वाभावी मन करता है और इसलिए टीम स्पिरिट के साथ कंदे से कंदा मिलाकर कदम से कदम मिलाकर लक्षकी और बढ़ते जाने वाले भारती जनता पाठी कार करता न रखने वाले है न ठकने वाले है और जुकने का तो सवाली नहीं होता है मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं अभिनंदन करता हूं देश वाचियों को भी मैं उनके आशिरवाद के लिए प्रणाम करता हूं मेरे साथ बोलिए भारत माता की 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 भारत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद कि मैं सब आपकी और से आदेनिया प्रदान मंद्र जी आदेनिया राष्ट्री अद्र जी और बाकि सभी नेताओं का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि सभी कार्यकरताओं को नम्र निवेदन है कि यहां से अभी लोटने समय आपके लिए यहां पर बाजू में भोजन की विवास्ता की है सभी कार्यकरता हार्याना जमू कश्मीर में अपने कामयावी के लिए हम सब यहां से भोजन करके जाएंगे बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की भारत माता की जै और मोदी है तो मुमकिन है मोदी मोदी के नारों से बीजे पी का मुक्याले दिल्लि मुक्यादी